डिलीवरी से पहले ही पानी की थैली फट जाए तो क्या करें? तो हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं प्रिया, स्वागत करती हूं आपके अपने channel pregnancy tips with Priya में। फ्रेंड्स, आज मैं आपको आप बताने वाली हूं कि डिलीवरी से पहले अगर आपका वाटर डिस्चार्ज की प्रॉब्लम हो जाए तो आपको ऐसे में क्या करना चाहिए। तो डिलीवरी की डेट पास आते आते मन को कई तरीके की चिंताएं घेर लेती हैं। अक्सर प्रेग्नेंट महिलाओं को पानी की थैली फटने या water break की चिंता भी होती है। तो गर्भ में शिशु एमनियोटिक फ्लूइड से घिरा होता है और इसे ही प्रेग्नेंसी में वाटर कहा जाता है। ये पानी गर्भाशय में एक थैली के अंदर होता है और जब ये फट जाता है ना तो वाटर डिस्चार्ज की प्रॉब्लम इसे ही बोलते हैं। अब मैं आपको बताती हूँ कि पानी की थैली फटने के संकेत आपको किस तरीके से मिल सकते हैं। योनि में गीलापन महसूस होना, लगातार कम या अधिक मात्रा में फ्लूइड निकलना, योनि से ही निकलता है। ओके फ्रेंड्स, रुक रुक कर या तेज़ धार में कम या ज़्यादा मात्रा में फ्लूइड निकलता रहता है। ये जो फ्लूइड होता है ना, ये साफ या हल्के पीले रंग का फ्लूइड हो सकता है और इसमें बदबू नहीं आती है। तो इसमें ना पता नहीं चलता है कि वाटर डिस्चार्ज की प्रॉब्लम हुई है या फिर टॉयलेट आ रही है। तो जो मैंने संकेत बताए ना कि आपको लगातार पानी आता ही रहेगा, आप उठ रहे हैं, बैठ रहे हैं, लेट रहे हैं, आपको कुछ भी करना है कुछ भी करिए, लेकिन पानी आना बंद नहीं होगा। ये एक वाटर डिस्चार्ज की प्रॉब्लम है, ये एक संकेत है मेन कि आप समझ जाइए कि हाँ मुझे वाटर डिस्चार्ज हो रहा है। अब बात करते हैं दोस्तों, अगर water break हो जाए तो आपको क्या करना है। आपको बिल्कुल भी घर पर नहीं बैठना है, बिल्कुल देर नहीं करनी है, आपको तुरंत अपने डॉक्टर के पास जाना है। इसके बाद डॉक्टर कुछ चीज़ें चेक करता है, बच्चे की स्थिति को चेक करेंगे कि बच्चे का सिर नीचे है या फिर उल्टा है बच्चा, प्रेग्नेंट महिला के स्वास्थ्य यानी कि आपको कोई संक्रमण तो नहीं है, इस तरीके का चेकअप करते हैं। और बच्चे के स्वास्थ्य की स्थिति क्या है, कोई जोखिम तो नहीं है, यानी कि कोई खतरा तो नहीं है नॉर्मल डिलीवरी में। ये सारे चेकअप करने के बाद में, इसके बाद में लेबर पेन अगर आपको नहीं हो रहा है तो 24 घंटे के अंदर आपको लेबर पेन कैसे हो, इस चीज़ के लिए हो सकता है वो आपको मेडिसिन वगैरह दें। तो अधिकतर ये देखा गया है कि महिलाओं की पानी की थैली जब फटती है ना, तब उनको लेबर पेन स्टार्ट नहीं होता है, लेकिन 24 आवर में ही उनको लेबर पेन होने लगता है। वो नॉर्मल भी हो सकता है या फिर जो डॉक्टर्स मेडिसिन चला रहे हैं उनके थ्रू भी हो सकता है। कई बार देखा गया है कि 24 घंटे में लेबर पेन स्टार्ट नहीं होता है, तो अगर लेबर पेन स्टार्ट नहीं हो रहा है तो क्या करना चाहिए या फिर क्या करते हैं। दोस्तों, पानी की थैली फटने के बाद शिशु को ऑक्सीजन और अन्य आवश्यक तत्व प्लेसेंटा के जरिए जो मिलते हैं, वही पानी की थैली जल्दी फट जाने पर माँ और बच्चे दोनों को संक्रमण का खतरा भी रहता है।
इसीलिए डॉक्टर्स यही हमेशा सजेस्ट करते हैं और उनकी कोशिश भी यही रहती है कि 24 आवर में आपकी डिलीवरी हो जाए, वो भी नॉर्मल तरीके से। और डॉक्टर ये भी देखते हैं अगर आपको कोई खतरा नहीं है, कोई संक्रमण नहीं है, किसी भी तरीके का कोई रिस्क नहीं है, तो डॉक्टर 48 आवर तक भी वेट करते हैं कि आपका लेबर पेन स्टार्ट हो जाए और आपको मतलब नॉर्मल डिलीवरी से ही बच्चा हो जाए। एक चीज़ और है कि हर प्रेग्नेंट महिला में पानी की थैली फटने के बाद डिलीवरी के लिए इंतज़ार करने का जो समय होता है वो अलग-अलग होता है। तो नॉर्मली ऐसा देखा गया है कि पानी की थैली फटना डिलीवरी का संकेत होता है। इसके बाद महिला को प्रसव के लिए तैयार हो जाना चाहिए, यानी कि आपकी पानी की थैली फट गई है तो 48 आवर में आपकी डिलीवरी होना तय है, इसे कोई नहीं रोक सकता। नॉर्मल डिलीवरी अगर नहीं हो रही है, आपको पेन नहीं हो रहा है, तो डॉक्टर सीजेरियन डिलीवरी करवाने का डिसीज़न लेते हैं। लेकिन अगर आपकी डिलीवरी नॉर्मल हो सकती है, 48 आवर में आपको पेन स्टार्ट हो गया है, तो वो नॉर्मल डिलीवरी करवाने की ही कोशिश करते हैं। I hope friends ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा हो। अगर थोड़ा बहुत भी आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा।